Hello and welcome back to the civil engineering with M S A, improve your knowledge for your bright future. HYDRAULICS यानी कि FLUID MECHANICS हम लोग पढ़ रहे हैं, जिसमें हम लोगों ने लास्ट क्लास में क्या देखा था, VISCOSITY से रिलेटेड कुछ कॉन्सेप्ट्स हम लोगों ने देखे थे। Dynamic viscosity क्या होता है, Kinematic viscosity क्या होता है, इसके यूनिट क्या होते हैं, किस तरह से हम लोग यूनिट को कन्वर्ट कर सकते हैं, ऐसी ऐसी चीज़ों को हम लोगों ने लास्ट क्लास में डील किया था। अब डील करने के बाद हमारे पास जो मेन मोटो बनता है वो क्या बनता है कि भाई इससे रिलेटेड क्वेश्चन तो सॉल्व होने चाहिए ना कम से कम। तो आज हम लोग क्या करेंगे कि उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन सॉल्व करके देखेंगे कि कितनी आसानी से हम लोग इन सारे क्वेश्चन को डील कर पाते हैं या सॉल्व कर पाते हैं या फिर नहीं कर पाते हैं। नहीं वाली तो कोई सवाल पैदा नहीं होती है, जरूर से जरूर हम लोग इसको सॉल्व कर ही लेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का क्लास। लेकिन इससे पहले एक ज़रूरी बात यह है कि चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए ना, ताकि क्वेश्चन थोड़े से ज़्यादा हो जाएंगे। चलिए देखते हैं सवाल क्या कहता है। देखिए सवाल जब भी आपके सामने आए, मेरा एक बेसिक बात याद रखिएगा कि आपको सवाल से बात करना होगा। क्यों? क्योंकि अगर आपने सवाल नहीं समझा तो आप कभी भी इसको सॉल्व नहीं कर पाइएगा। पहले हम लोग सवाल से बात करते हैं, फिर देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है। हमसे सवाल कुछ बातें कह रहा है, कह रहा है कि कैलकुलेट करना है हमको Dynamic viscosity. चलिए ठीक है, आपके दिमाग में आ गया होगा आपको क्या कैलकुलेट करना है, म्यू की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। चलिए ठीक है। अच्छा, म्यू से रिलेटेड फार्मूला क्या था, अभी आप लोगों ने थोड़ी देर पहले पढ़ा है, shear stress is equal to mu times of d U upon d Y, यही है फॉर्मूला। मतलब इससे रिलेटेड अपने को डेटा चाहिए होगा। देखते हैं मिलता है नहीं मिलता है, क्या होता है, सारी चीजों को भी हम लोग समझेंगे जरा। Of an oil which is use for lubrication between a square plate size. देखिए कोई प्लेट है जिसका साइज दे दिया गया है 0.8 metre into 0.8 metre and inclined plane with an angle of inclination 30 degree. देखिए ये थोड़ी सी बड़ी बात कह दी गई। जब भी बड़ी बात कही जाएगी तो आपको क्या करना होगा, एक छोटा सा डायग्राम बना ही लेना होगा। बिना डायग्राम के जीवन में सफलता और क्वेश्चन में आंसर नहीं मिलता है। देखते हैं क्या कहानी कही गई है। ये कोई इंक्लाइन प्लेन है, इंक्लाइनेशन इसका हम लोगों को कितना दिया हुआ है, 30 डिग्री दिया हुआ है। इसके ऊपर कहता है कि एक प्लेट रख दिया गया है, इस प्लेट की साइज हम लोगों को बता दी गई है। ये आराम से प्लेट रखा, ध्यान से क्वेश्चन को समझिएगा, भले सॉल्यूशन आप स्किप करके देख ले, कम से कम क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन आपको ध्यान से समझना होगा, ठीक है। अगर आपने नहीं समझा तो बहुत बड़ी दुविधा आपके साथ आ जाएगी। ये इसके अंदर मान लीजिए कि कुछ फ्लूइड भरा हुआ है, ठीक है, यही तो कह रहा है ना, ये लुब्रिकेशन इसी की वजह से तो हुआ है। चलिए समझते हैं अब एज शोन इन फिगर। चलिए फिगर हम लोगों ने बना दिया, ये फिगर नहीं था, फिगर हम लोगों ने बना दिया। The weight of square plate is 300 newton. भाई इसका वेट कितना है अगर आपसे कोई पूछे तो आप क्या कहिएगा, इसका वेट बिल्कुल ही नीचे इस तरह से लग रहा होगा। ये वेट कितना लग रहा होगा, weight is equal to 300 न्यूटन। चलिए बहुत बढ़िया। And it slide down the incline plane with uniform velocity of, यानी ये क्या हो रहा है, इस डायरेक्शन में स्लाइड डाउन हो रहा है। चलिए एक बार और पेन का कलर चेंज करता हूं ताकि बात समझ में आएगी। इस डायरेक्शन में ये क्या हो रहा है, स्लाइड डाउन हो रहा है और इसकी जो वेलोसिटी है वो कैसी है, uniform velocity of u is equal to 0.3 metre per second है। इतनी सी बात कही गई है। और साथ में क्या कहा गया है कि थिकनेस ऑफ ऑयल फिल्म कितना है हमारे पास, ये थिकनेस जो दे दी गई है ऑयल फिल्म की वो कितनी दे दी गई है, 1.5 mm दे दी गई है। ये सारी जानकारी आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है। आपको क्या निकालना है, म्यू की वैल्यू निकालनी है। बहुत आसानी से निकलेगा, बहुत प्यार से निकलेगा। अपन अभी निकाल करके इसको देखते हैं। तब तक के लिए मैं क्या करूं, खुद को गायब करूं ताकि पूरे पेज में अपन लिख पाए ना, बिना गायब किए हुए काम नहीं होता है। जरा ध्यान से देखिए, इस सवाल को सॉल्व करने के लिए मैं क्या करता हूं, सबसे पहले फिर से एक बार इंक्लाइंड प्लेन बनाने की कोशिश करता हूं। उम्मीद करता हूं थोड़ा सा सीधा बन जाए तो मजा आ जाए। देखिए यहाँ आपका क्या हो रहा है, कोई वेट एक्ट कर रहा है ना, ये सीधा ही है, ठीक है, वेट एक्ट कर रहा है। वेट कितना है आपका, 300 न्यूटन का वेट है। ये एंगल आपका कितना है, 30 डिग्री, जो कि क्वेश्चन में बताया हुआ है। इतना तो आपको पता होगा कि किसी भी ट्रायंगल के इंटरनल एंगल का सम कितना होता है, 180 डिग्री होता है। ये 30 डिग्री है, ये इसके परपेंडिकुलर है, इसका मतलब क्या है कि ये 90 डिग्री है। तो ये 30 डिग्री, ये 90 डिग्री, तो ये वाला एंगल कितना होगा निकाल लीजिए आराम से। 180 माइनस क्या करना है आपको, 180 माइनस 90 प्लस 30, तो ये कितना हो जाएगा आपका, निकल करके कितना आ जाएगा यहाँ से 60 डिग्री। इसका मतलब ये ऊपर वाला एंगल कितना है आपका, ये है आपका 60 डिग्री। अब देखिए इस वेट का कंपोनेंट अगर मैं इस डायरेक्शन में लूं, जरा पेन का कलर चेंज कर लूं, नहीं तो फिर आप फिर कहोगे कि मामला नहीं समझ में आया। इस वेट का अगर कंपोनेंट मैं क्या करूं, इस डायरेक्शन में लूं ना, जिस डायरेक्शन में मोशन हो रहा है इस डायरेक्शन में लूं, तो ये आपका एंगल कितना है 60 डिग्री। तो इस डायरेक्शन में क्या हो जाएगा, डब्ल्यू कॉस थीटा ना, तो डब्ल्यू कॉस थीटा कितना है अपने पास, 60 डिग्री। W cos 60 degree इस डायरेक्शन में अपन इसका कंपोनेंट ले लेते हैं। तो W की वैल्यू आपको पता ही है, 60 डिग्री कॉस 60 डिग्री आप निकाल ही सकते हो। तो इसका मतलब है कि चीजें आपको एक तो समझ में आ गई कि इसका कंपोनेंट डायरेक्शन ऑफ मोशन में क्या होगा। अब चलिए देखते हैं कि क्वेश्चन में हमको दिया हुआ क्या क्या है और उसको एक जगह पहले सजाते हैं। एरिया हमको दे दिया गया है, प्लेट का एरिया कितना है जी, 0.8 इंटू 0.8 है। इसको जरा सॉल्व कीजिए तो कितना हो जाएगा, 0.64 मीटर स्क्वायर, ठीक है। एरिया ऑफ द प्लेट कितना हो जाएगा, 0.64 मीटर स्क्वायर। चलिए एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन आपको कितना दिया हुआ है, 30, वेट कितना दिया हुआ है, 300, इस पर हम लोगों ने बात कर लिया। वेलोसिटी हम लोगों को कितनी दी गई है, वेलोसिटी हम लोगों को दे दी गई है 0.3 मीटर पर सेकेंड दे दी गई है। अच्छा, जो हमको थिकनेस दिया हुआ है टी, ये जो थिकनेस दिया हुआ है टी, अच्छा यही तो dy है ना, यही तो dy है, और ये कितना दिया हुआ है हम लोगों को 1.5 mm दिया हुआ है, लेकिन हमको तो भाई मीटर में चाहिए, क्योंकि सारी चीज़ अपन या तो न्यूटन में ले रहे हैं या तो मीटर में ले रहे हैं। तो क्या होना चाहिए यहाँ पर 1.5 point five into ten to the power minus three metre, ठीक है, एक हज़ार से इसको डिवाइड कर दिए। और component of weight along the plate जिस डायरेक्शन में स्लाइड कर रहा है, डायरेक्शन ऑफ मोशन में कंपोनेंट ऑफ द प्लेट कितना हो जाएगा, डायरेक्शन ऑफ मोशन में W cos 60 डिग्री। इसका मतलब इसको जरा सॉल्व करके देख लीजिए, W की वैल्यू कितनी हो जाएगी 300, और इसके साथ में है आपका cos 60 डिग्री, इसको जब सॉल्व कीजिएगा तो कितना आ जाएगा 150 न्यूटन, ठीक है, 150 न्यूटन, ठीक है, वेट तो हमको न्यूटन में दिया हुआ है। सारी चीजें आप लोगों ने निकाल ली। अब आप क्या निकालिएगा यहाँ से, सिंपल सी चीज आपने निकालना है, और वो क्या निकालना है कि शियर स्ट्रेस की वैल्यू कितनी होगी, शियर स्ट्रेस। अच्छा, बचपन में आपने एक चीज पढ़ा होगा ना, क्या पढ़ा है, stress is equal to force upon area. तो शियर स्ट्रेस यानी टाउ इज इक्वल टू भी क्या हो जाएगा, force divided by area, stress ही है ना। तो इसका मतलब क्या है, फोर्स यहां पर कितना एक्ट कर रहा है 150 न्यूटन, और एरिया कितना है 0.64, अभी अभी आप लोगों ने कैलकुलेट किया है। चलिए बहुत बढ़िया। अब हमको निकालना क्या है, आपके पास में जो फॉर्मूला है वो क्या है, tau is equal to mu times of d U upon d Y. एक काम कीजिए, टाउ की वैल्यू आप लोगों ने अभी भी निकाली, यहाँ पर देखिए 150 डिवाइड बाई 0.64, इसको मैंने ऐसे ही रहने दिया, एक ही बार में कैलकुलेट करेंगे, बार बार क्या कैलकुलेट करना। 0.64 is equal to mu आपको तो निकालना है, डी यू की वैल्यू कितनी दे दी गई है 0.3 दे दी गई है, स्पीड वेलोसिटी उस डायरेक्शन में, और टी की वैल्यू कितनी दे दी गई है 1.5, जो कि mm में थी, जिसको हम लोगों ने किस में कन्वर्ट किया, मीटर में कन्वर्ट किया। यहां से जब आप म्यू निकालने की कोशिश कीजिएगा ना, इसी इक्वेशन को आगे बढ़ा देता हूं, म्यू निकालने की जब कोशिश कीजिएगा तो क्या हो जाएगा जी, देखिए 150 fifty into one point five into ten to the power minus three divided by zero point six four into zero point three, cross multiplication किया है ना। इसको जब आप सॉल्व कीजिएगा तो देखिए कितना आ जाएगा वैल्यू, इसके सॉल्व करने पर वैल्यू आ जाएगा 1.17 newton second, sorry newton second per metre square, ठीक है जी। देखिए एसआई यूनिट में आपके पास म्यू की कितनी वैल्यू आ गई, म्यू की वैल्यू आ गई आपके पास एसआई यूनिट में 1.17 न्यूटन सेकेंड पर मीटर स्क्वायर। अगर आपको चाहिए कि आप इसको सीजीएस में कन्वर्ट कीजिए तो आप इसको पॉइस में भी कन्वर्ट कर सकते हो। आपको सिंपली क्या करना होगा, इसको मल्टीप्लाई बाय 10 कर दीजिए, कितना हो जाएगा पॉइस में अगर आपको ये निकालना होगा तो 1.17 इंटू टेन, यहाँ पर क्या हो जाएगा पॉइस हो जाएगा, यानी म्यू की वैल्यू कितनी हो जाएगी 11.7 पॉइस।
ठीक है, दोनों तरह से आपने निकाल लिया। बस देखिए यही छोटा सा सवाल था, ये छोटा सा सवाल था और इसका आपने छोटा सा जवाब ढूंढ लिया। चलिए देखते हैं नेक्स्ट हमारे पास क्या सवाल है। नेक्स्ट सवाल जो है वो बड़ा प्यारा सा सवाल है। देखिए, if the velocity distribution over a plate is given by u की वैल्यू आपको दे दी गई है, ठीक है, एक इक्वेशन बना के दे दिया गया है। U is equal to कितना दे दिया गया है, u बराबर आपको दे दिया गया है two by three y minus y का square, in which u is the velocity in meter per second. चलिए बहुत बढ़िया बता दिया गया है। At a distance y meter above the plate, determine the shear stress at y is equal to zero and y is equal to zero point one five meter. कहता है कि shear stress निकालिए जबकि y की वैल्यू यानी डिस्टेंस जो है वो जीरो हो, और उसके बाद फिर हमसे कहता है कि डिस्टेंस जो है वो क्या हो, 0.15 मीटर हो। और इसके लिए आपको क्या कहता है कि Dynamic viscosity की वैल्यू आपको ले लेनी है, म्यू की वैल्यू आपको कह रहा है ले लेनी कितनी, 8.63, लेकिन पॉइस, ये पॉइस क्या है, सीजीएस का खेल है, इसको आपको कन्वर्ट करना होगा। चलिए बनाते हैं इसको, खुद को एक बार गायब कर लो ताकि पूरे पेज में अपन लिख पाएंगे। जब तक पूरे पेज में अपन लिख नहीं पाएंगे ना तब तक लिखने का कोई मजा ही नहीं है। चलिए बनाते हैं इसको। देखिए भैया, ये जो पॉइस में लिखा हुआ है इसको सबसे पहले तो कन्वर्ट कीजिए, देख करके ही बुरा लग रहा है। इसको म्यू को अगर मैं चाहूं किसमें, न्यूटन सेकंड पर मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करना, तो क्या करूंगा, पॉइस से कन्वर्ट करने के लिए 10 से डिवाइड कर दूंगा। जब 10 से डिवाइड करूंगा तो कितना हो जाएगा, देखिए 8.63 डिवाइडेड बाई 10, अब क्या हो जाएगा, न्यूटन सेकंड पर मीटर स्क्वायर। चलिए इसको और अगर बात आगे बढ़ाएं तो यहां से आपको दिख जाएगा कि म्यू की स्टैंडर्ड यूनिट में वैल्यू कितनी हो जाएगी, 0.863 न्यूटन सेकंड पर मीटर स्क्वायर। देखिए यूनिट को बार बार लिखिए ताकि आपको समझ में आ जाए। अब आपसे क्या मांगा गया है, आपसे मांगा गया है क्या कि y की दोनों डिस्टेंस पर आपको क्या करना है, y बराबर जीरो और y, y equals to zero point one five metre पे आपको निकालना है क्या, शियर स्ट्रेस निकालना है। चलिए निकाल के दिखा देते हैं इसको। शियर स्ट्रेस कोई बहुत बड़ी बात है क्या, शियर स्ट्रेस निकालते हैं हम लोग। देखिए जब u is equal to आपको ये इक्वेशन दे दिया गया है two by three y minus y square. अब देखिए हर न्यूमेरिकल जो है ना वो पिछले न्यूमेरिकल से आपको अलग मिलेगा। क्यों? क्योंकि मैं आपको नंबर ऑफ क्वेश्चन नहीं कराऊंगा, वैरायटी ऑफ क्वेश्चन कराऊंगा। तो देखिए इसको तुरंत मैं क्या करूं, डिफ्रेंशिएट कर देता हूं, du upon D Y. ये तो देख करके हाथ खुजला रहा होगा आपका डिफ्रेंशिएट करने के लिए। Two by three d y divided by d y क्या हो जाएगा, सिर्फ टू बाई थ्री बचेगा, और वाई स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा, टू वाई। बहुत बढ़िया, ये हो गया। अब चेक करिए इसको, d u divided by d y, आपको जरा चेक करना है क्या कि at y is equal to zero पर क्या कहानी होगी। जब y की वैल्यू जीरो होगी तो क्या होगा कहानी, two by three minus two into zero, तो क्या बच करके निकलेगा यहां से, यहीं आगे बात बढ़ा दे क्या, यहीं पर, सॉरी यहीं आगे बात बढ़ा देते हैं इसको, कितना बचेगा आप अपने पास में, अपने पास बचेगा सिर्फ टू बाई थ्री। इसको और अगर आप सॉल्व कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, ज़ीरो पॉइंट सिक्स सिक्स सेवन। हो गया एक काम। चलिए दूसरा निकाल के देखते हैं, क्या d u upon d y कब निकाल करके देख रहे हैं, जबकि हमको कहा गया है y की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, जब y is equal to zero point one five हो। चलिए इसको भी चेक कर लेते हैं, कौन सी बड़ी चीज़ है, ये तो कोई तोप नहीं है ना। Two by three minus two into y की वैल्यू कितनी लेनी है, ज़ीरो पॉइंट वन फाइव। अरे यार ये क्वेश्चन ही बता रहा है, इसको भी सॉल्व कीजिएगा बड़े प्यार से, आप लोगों पर छोड़ देता हूं मैं, पूरा सॉल्व कीजिएगा। Zero point three six seven step हिसाब से सॉल्व कीजिएगा। देखिए इतना करने के बाद आपसे क्वेश्चन क्या पूछा है, आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि शियर स्ट्रेस, पहला दो चीज पूछी गई है, शियर स्ट्रेस, शियर स्ट्रेस कहां पर पूछा गया है, at y is equal to zero. तो भाई शियर स्ट्रेस की value y is equal to zero पर कितनी होगी, तो टाउ म्यू की वैल्यू आप लोगों ने निकाल लिया ज़ीरो पॉइंट एट सिक्स थ्री, और d u upon d y अभी अभी आपने चेक किया ना, y बराबर जीरो पर कितना आया था हमारे पास value zero point six six seven. Solve कर लीजिएगा इसको तो ये कितना आ जाएगा, zero point five seven five six newton per metre square. Shear stress है ना, यूनिट लिखना जरूरी है। दूसरा आपसे क्या पूछा गया है, दूसरा आपसे पूछा गया है शियर, शियर स्ट्रेस एट कब पूछा गया है, y की वैल्यू कब हो, जब ज़ीरो पॉइंट वन फाइव हो। चलिए इसको भी सॉल्व कर लेते हैं। टाउ बराबर क्या हो जाएगा, म्यू की वही वैल्यू रह जाएगी आपके पास zero point eight six three into y is equal to zero point one five. अभी अभी आप लोगों ने निकाला है ना, देखिए कितना आया है, ज़ीरो पॉइंट थ्री सिक्स सेवन आया है। चलिए रख देते हैं इसको यहाँ पर, कितना आया है भाई हमारे पास ज़ीरो पॉइंट थ्री सिक्स सेवन। इसको भी सॉल्व कर लीजिएगा तो कितना आ जाएगा, zero point three one six seven newton per metre square. लो भाई निकल गया आंसर। इतना ही छोटा सा न्यूमेरिकल आता है, इतना ही छोटा सा न्यूमेरिकल आता है और इसको इतने ही छोटे तरीके से हम लोग इसको सॉल्व करते हैं, कोई बहुत ज़्यादा इसमें टफ बात नहीं बनती है, ठीक है। चलिए देखते हैं हम लोग जो नेक्स्ट हमारे पास में सवाल आ रहा है, ये नेक्स्ट सवाल बड़ा ही प्यारा सा सवाल है हमारे पास। देखिए सवाल क्या कहता है, कहता है कि आप प्लेट ऑफ एरिया, प्लेट है जिसका एरिया दे दिया गया हम लोगों को। पहली बात क्या दे दी गई, पेन का कलर चेंज कर लूँ, ब्लैक में ब्लैक मिल जाएगा ना, हाँ, प्लेट का एरिया दे दिया गया है। देखिए जरा एरिया कितना दिया हुआ है, one point five into ten power six M M square. पहली बात तो ये खटक रही है कि एम एम नहीं होना चाहिए, क्या होना चाहिए, एरिया को हमेशा मीटर में होना पड़ेगा। वन पॉइंट फाइव, क्योंकि हमारे पास सारे यूनिट क्या है, मीटर में ही है ना, एम एम का स्क्वायर। इसको मैं कन्वर्ट करूं तो कितना हो जाएगा, वन पॉइंट फाइव मीटर का स्क्वायर, ठीक है, टेन टू पावर सिक्स से ही डिवाइड करना पड़ेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Is pull with a speed of, u की वैल्यू आप लोगों को दे दी गई है। देखिए u की वैल्यू कितनी दे दी गई है, ज़ीरो पॉइंट फोर मीटर पर सेकेंड। अब धीरे धीरे आप लोग सीख रहे होंगे। रिलेटिव टू Another plate located at a distance of 0.15 mm from it. एक कोई दूसरा प्लेट है जिससे कि इसका कितना है, डिस्टेंस कितना दे दिया गया है। डिस्टेंस का मतलब आपको क्या दे दिया गया है, dy की वैल्यू दे दी गई है ना, dy की वैल्यू आपको दे दी गई है, कितनी दे दी गई है, 0.15 mm। mm से तो काम नहीं चलेगा ना, क्या करना होगा आपको, 0.15 into ten to the power three metre minus three ना, मीटर, मीटर में कन्वर्ट कर दिया। तो कहता है कि find the force and power, दोनों चीजें हमें बतानी है। पहली चीज हम बताएंगे फोर्स कितना लगेगा और दूसरा हम बताएंगे power required to maintain this speed. इसी स्पीड को मेंटेन करने के लिए पहली बात है आप फोर्स बताइए, दूसरी बात है पावर बताइए। If the fluid is spreading them is having a viscosity one poise, जो अंदर में फ्लूइड भरा हुआ है ना उसका VISCOSITY हमको बता दिया गया। पॉइस देखते के साथ आप समझ गए होंगे कि बात यहाँ पर Dynamic viscosity की है, इसका मतलब म्यू की वैल्यू दे दी गई है वन पॉइस। अच्छा, ये वन पॉइस देखते के साथ आपके दिमाग में एक बात खटक रही होगी, क्यों ना इसको चेंज किया जाए, क्या कर दिया जाए, one by ten newton second per metre square में कन्वर्ट कर दिया जाए। देखिए यही सारी चीज़ें हैं। शियर स्ट्रेन का आपके पास में फॉर्मूला है, वहां से रख करके अपन निकालेंगे। मैं खुद को गायब करूं ताकि पूरे पेज में अपन लिख पाए। क्वेश्चन आपके सामने है, सारी चीज़ें मैंने लिख दी है। अब एक और चीज़ अपन लिख देते हैं जो कि हमारे पास फॉर्मूला है, tau is equal to mu times of d U upon d Y, यही है फॉर्मूला। यहां से अपन निकालेंगे क्या, यहां से अपन निकालेंगे टाउ की वैल्यू, क्योंकि यही अपने को नहीं पता है, टाउ ही तो निकालेंगे। म्यू की वैल्यू दे दी गई है कितनी, चलिए रखते हैं वन, सॉरी वन बाई टेन। चलिए जी, डी यू की वैल्यू कितनी दे दी गई है 0.4 और dy की वैल्यू कितनी दे दी गई है 0.15 into ten to the power minus three. Solve करते हैं इसको बड़े प्यार से, कितना आ जाएगा 266.6 न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। क्यों निकाला, क्योंकि हमें चाहिए फोर्स। और आपको एक बात पता है क्या कि stress, stress is equal to आपने अभी अभी निकाला ना फोर्स अपॉन एरिया। तो अगर मुझे चाहिए फोर्स तो मैं क्या करूंगा, मैं इस इक्वेशन को जरा सा चेंज करूंगा। क्या करूंगा, क्या लिख सकता हूं, force is equal to shear stress into area, और यही मैं काम करूंगा। शियर स्ट्रेस की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पास 266.6 न्यूटन, और एरिया मेरे पास कितना अवेलेबल है, एरिया तो बेचारा पहले ही इसने बता दिया है कि इसमें मीटर में हम लोगों ने कन्वर्ट किया है, ये कितना है 1.5 मीटर का स्क्वायर। इसका मतलब है कि यहाँ पर हमारे पास फोर्स कितना निकल करके आ जाएगा, फोर्स जो है वो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर है ना जी, हाँ ये मीटर, इस metre square metre square cancel हो जाएगा। 266.6 इंटू 1.5 जब करिएगा तो ये आपके पास में वैल्यू आ जाएगा 399.9 न्यूटन। अरे यार इसको नियर अबाउट रख लेते हैं अपन 400, 400 न्यूटन, इतना 999 पे क्या करना है। चलिए ठीक है, ये आपने क्या निकाल दिया जी, फोर्स। अब दो चीजें पूछी गई थी, दूसरा चीज आपसे पूछा गया है पावर रिक्वायर्ड। देखिए FLUID MECHANICS में कुछ कुछ ऐसा फॉर्मूला आपके सामने आएगा जो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। मैं बता देता हूं, आप उसको जरा सा लिख करके कहीं पर रखिएगा, ये चीजें आपको जरूरत पड़ेगी बहुत जगह। देखिए power, power required, required to move, move the plate, plate at speed, यहीं पर लिखूं क्या या नीचे लिखता हूं, स्पीड कितना, जीरो पॉइंट, उसने क्या कहा है, यही स्पीड आपने मेंटेन रखना है ना, 0.4 मीटर पर सेकेंड। इसके लिए अगर पावर रिक्वायर्ड हम लोग देखेंगे तो क्या हो जाएगा, power required is equal to force into speed. चलिए निकाल लेते हैं, फोर्स हमारे पास कितना आया है, 400 न्यूटन इंटू स्पीड कितना होना चाहिए, 0.4 मीटर पर सेकेंड। इसको जब आप कैलकुलेट कीजिएगा तो वैल्यू कितनी आ जाएगी आपके पास, 160 न्यूटन मीटर पर सेकेंड, ठीक है, न्यूटन मीटर पर सेकेंड। तो पावर कितना चाहिए होगा, 160 न्यूटन मीटर पर सेकेंड आपको चाहिए होगा। चलिए खुद को मैं ले आता हूं। देखिए यही सारे क्या है ना, छोटे-छोटे न्यूमेरिकल्स आते हैं एग्जामिनेशन में, आप एक बार कोशिश कीजिएगा, इससे रिलेटेड और भी जो है क्वेश्चन बहुत आसानी से बनेंगे। देखिए इतना बड़ा सा सवाल एक पेज में मैंने बना दिया, आप भी चाहोगे बहुत आसानी से बनेगा। FLUID MECHANICS बिल्कुल ही टफ नहीं है, बस थोड़ा सा क्या है इसको समझना पड़ता है। और सवाल जो है आपके साथ दिक्कत ये आ रही होगी कि आपसे क्वेश्चन नहीं बन रहे होंगे, तो उसके लिए एक ट्रिक याद रखिएगा, आप सवाल से बात करने की आदत डालिए, सवाल को पढ़ने की आदत डालिए। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट टॉपिक में, नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आपको क्या करना है, अपना ख्याल रखना है, अपने अपनों का भी ख्याल रखना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और पढ़ते रहना है। Thank you for watching this video.